Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। Happy Life With Kanha ji की आज की इस वीडियो में हम मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी, मोक्षदा एकादशी के विषय में बात करेंगे। इस वर्ष मोक्षदा एकादशी का व्रत 25 दिसंबर को रखा जाएगा। यह इस साल की आखिरी एकादशी भी है। मार्गशीर्ष माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी मोक्षदा एकादशी कहलाती है। माना जाता है, इस दिन विधि विधान से पूजा करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस व्रत को मोक्ष प्राप्ति के लिए भी रखा जाता है। कहा जाता है कि मोक्षदा एकादशी व्रत का लाभ व्रत करने वाले के साथ साथ उसके पितरों को भी मिलता है। इसी दिन श्री गीता जयंती भी मनाई जाती है। कहा जाता है कि मोक्षदा एकादशी के दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को मोह भंग करने के लिए मोक्षदायिनी भगवत गीता का उपदेश दिया था। भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय में वर्णित है कि भगवान श्री कृष्ण को अर्जुन ने संपूर्ण ब्रह्मांड में पाया। भगवान श्री कृष्ण में ही अर्जुन ने भगवान शिव, भगवान ब्रह्मा और जीवन मृत्यु का चक्र भी देखा। ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण ने इस अध्याय में अपने परब्रह्म रूप को व्यक्त किया था। इसीलिए मोक्षदा एकादशी के दिन इस अध्याय का पाठ करने से भगवान विष्णु के दर्शन का पुण्य प्राप्त होता है। एकादशी तिथि का प्रारंभ 24 दिसंबर की रात ग्यारह बजकर सत्रह मिनट से हो जाएगा और एकादशी तिथि का समापन 25 दिसंबर की रात में एक बजकर चौवन मिनट पर होगा। एकादशी व्रत का पारण 26 दिसंबर को किया जाएगा और पारण का समय रहेगा सुबह आठ बजकर तीस मिनट से नौ बजकर सोलह मिनट के बीच। पिछली वीडियो में बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि भी पारण क्या होता है। एकादशी व्रत को समाप्त करने मतलब खोलने को ही पारण कहते हैं। एकादशी व्रत के अगले दिन सूर्योदय के बाद व्रत का पारण किया जाता है। मोक्षदा एकादशी के दिन भगवान श्री कृष्ण और श्रीमद् भागवत गीता का पूजन किया जाता है। एकादशी व्रत से एक दिन पूर्व दशमी तिथि को दोपहर में एक बार भोजन करना चाहिए। ध्यान रखना चाहिए कि दशमी तिथि के दिन रात में भोजन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहन ले। एकादशी व्रत का संकल्प करें। एकादशी व्रत का संकल्प करने के बाद भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री विष्णु या श्री राम जी को गंगा जल से स्नान कराएं, धूप दीप नैवेद्य अर्पित करें, पीले फूल, पीला फल और पीली मिठाई का भगवान को भोग लगाएं। एकादशी व्रत की कथा पढ़ें। इस दिन श्री गीता जी के ग्यारहवें अध्याय का महात्म सुनना विशेष पुण्य फलदायी माना जाता है। एकादशी व्रत फलाहारी रखा जाता है। इस दिन अन्न का सेवन नहीं किया जाता। पूरा दिन फलाहारी व्रत रखने के बाद रात्रि में श्री हरि नाम का कीर्तन करें और जागरण करें।
एकादशी के अगले दिन द्वादशी को सुबह पूजा करने के बाद जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन और दान दक्षिणा दें और फिर व्रत का पारण करें। मोक्षदा एकादशी के व्रत के प्रभाव से मनुष्य के पूर्वजों को भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। उन्हें कर्मों के बंधन से मुक्ति मिलती है। वहीं इस व्रत को करने से मनुष्य के जन्मों जन्मों के पापों का नाश हो जाता है। अगर किसी कारण से एकादशी का व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो भी इस दिन भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करके उनके सामने बैठकर एकादशी की व्रत कथा को सुनना चाहिए। श्रीमद् भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं। मोक्षदा एकादशी व्रत की कथा इस प्रकार से है। एक समय की बात है, गोकुल नगर में वैखानस नाम का राजा राज्य करता था। एक दिन राजा ने स्वप्न में देखा कि उसके पिता नरक में दुख भोग रहे हैं और अपने पुत्र से उद्धार की याचना कर रहे हैं। अपने पिता की यह दशा देखकर राजा व्याकुल हो गया। प्रातःकाल उठकर राजा ने ब्राह्मणों को बुलाया और अपने स्वप्न का मतलब पूछा। तब ब्राह्मणों ने कहा कि हे राजन, इस संबंध में पर्वत नामक मुनि के आश्रम पर जाकर आप अपने पिताजी के उद्धार का उपाय पूछिए। तब राजा ने ऐसा ही किया। जब पर्वत मुनि ने राजा की बात सुनी तो वे चिंतित हो गए। उन्होंने कहा, हे राजन, पूर्व जन्मों के कर्मों की वजह से आपके पिता को नरकवास प्राप्त हुआ है। अब तुम मोक्षदा एकादशी का व्रत करो और उसका फल अपने पिता को अर्पण करो, तब ही उनकी मुक्ति हो सकती है। तब राजा ने मुनि के कथनानुसार मोक्षदा एकादशी का विधि विधान पूर्वक व्रत किया। ब्राह्मणों को भोजन, दक्षिणा और वस्त्र आदि समर्पित करके उनका आशीर्वाद प्राप्त किया। इस व्रत के प्रभाव से राजा के पिता को मोक्ष की प्राप्ति हुई। तभी से यह माना जाता है कि मोक्षदा एकादशी के व्रत से बढ़कर मोक्ष देने वाला और कोई व्रत नहीं है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में जल्दी ही फिर मिलेंगे। तब तक जुड़े रहिए Happy Life With Kanha ji के साथ। हरे कृष्णा, राधे राधे।